Yummy. Wait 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 wait, क्या हुआ? लग रहा है कि मैं बाहर से लाई। नहीं भाई, मैंने खुद बनाया है। सर्दियों का मौसम हो और गाजर ना आए, और गाजर आए तो आकांक्षा हलवा ना बनाए, ये कैसे हो सकता है? ये तो दोनों ही इम्पॉसिबल हुई ना। चलो आज मैं आपको बताऊंगी कि ये मैंने कैसे बताया, मेरा सीक्रेट, बिल्कुल होटल स्टाइल में। लेकिन उससे पहले आपको देखना होगा मेरा ये वीडियो जो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए है। तो चलो देखो।
हाय, हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग मस्त हैं, खुश हैं, अपने अपने घरों में सुरक्षित हैं। दोस्तों, आज मैं यहाँ एक सीक्रेट रेसिपी यानी अपनी सीक्रेट रेसिपी गाजर का हलवा, आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे जो मेरी सीक्रेट रेसिपी है ना गाजर का हलवा बनाने की, आज मैं आप लोगों के साथ वो शेयर करूँगी। लेकिन उससे पहले मैं आपसे कहूँगी कि जिन्होंने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाइए बेल आइकन दबाइए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मेरा नाम है आकांक्षा और मेरे चैनल का नाम है Akku This Side। दोस्तों, जिन्होंने भी मुझे सब्सक्राइब रख करके रखा हुआ है उनको मैं तहे दिल से शुक्रिया करूंगी कि आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की वजह से मैं यहाँ तक पहुँची, और अपना सपोर्ट और प्यार मेरे साथ ऐसे ही बना कर रखिएगा ताकि मैं और अच्छा कर सकूँ। और हाँ, मैं आपसे ये भी कहूँगी कि अगर आप लोगों की कोई सजेशन है या फिर मेरी वीडियो में आपको कोई कमी लगती है तो आप लोग मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए ताकि मैं आ-, और अच्छा करने की कोशिश करूं। मैं हमेशा उम्मीद करती हूं कि मैं आप लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरूं। मैं ये भी कहना चाहूँगी कि अगर, अ, कुछ भी आपको ऐसा लगता है कि नहीं मुझे आज ये रेसिपी बनानी चाहिए, आपको से मैं कहूँगा या कहूँगी जो भी, तो आप लोग प्लीज़ मेरे साथ शेयर करिए। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपकी डिमांड को मैं पूरा कर सकूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं गाजर का हलवे की।
यहाँ पर मैंने एक किलो गाजर ली है। गाजर को अच्छे से वॉश करने के बाद इसका सारा छिलका उतार लिया है। गाजर का साइज़ सारा इक्वल है, एक जैसा है। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर 250 ग्राम मावा लिया है। आप चाहें तो इसे खोया बोल सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या बोलते हो इसको। तीसरी तरफ मैंने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं जिसे मैंने चॉप कर लिया है, कुछ छोटे साइज़ में, कुछ बड़े साइज़ में। और देखिए यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स को, ड्राई फ्रूट्स में जो मैंने लिया है वो काजू और बादाम, सिर्फ दो ही ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। अब चलो चलते हैं गाजर को कसने की तरफ। यहाँ पर मैं कद्दूकस में जो है गाजर को कस रही हूँ। मैं आपको बता दूँ कि जब भी आप गाजर कसें तो बहुत ही आराम और हल्के हाथों से कसें ताकि आपका हाथ भी सही से बचा रहे, वरना हाथ ही गाजर ना कद्दूकस बहुत जल्दी हाथ कट कर देता है। इसलिए बहुत ही आराम से और आहिस्ता आहिस्ता करिएगा।
यहाँ पे देखिए मेरी गाजर जो है थोड़ी सी मैंने एक गाजर को कस लिया है और आपको मैं बता रही हूँ कुछ ऐसा टेक्सचर रहेगा गाजर कसने का। और जो आपको एक और बात बता दूँ, चीनी डालना मत भूलिएगा। चीनी को जो मैंने लिया है यहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ बहुत कम क्वांटिटी में 200 ग्राम चीनी ली है। और ये मैंने लिया दूध, जो कि मलाईदार दूध है, गाढ़ा दूध, इससे भी डालना है, थोड़ा सा ही डालिएगा पर ज़्यादा नहीं। अब यहाँ पर देखिए मेरी गाजर पूरी तरीके से कस चुकी है और अब हम बनाएंगे हलवा। तो चलो सबसे पहले हम एक कढ़ाई डाल रखते हैं। यहाँ मैंने लोहे की मतलब आयरन की कढ़ाई ली है, उसमें मैंने करीब 50 ग्राम घी डाल दिया है। और इसमें सबसे पहले हम ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं इसको जो है अच्छे से फ्राई कर लेंगे, क्योंकि हलवे में ना ड्राई फ्रूट्स जब आप डालते हो तो फ्राई करे हुए ड्राई फ्रूट्स ज़्यादा अच्छे लगते हैं गाजर के हलवे में। मुझे तो ऐसे ही अच्छे लगते हैं, आपको कैसे अच्छे लगते हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्या आपको भी जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो फ्राई करके अच्छे लगते हैं या फिर आप ऐसे ही डालते हैं कच्चे, कैसे डालते हैं मुझे भी आप बताइएगा एक बार। यहाँ पर मैं देख आप देखिए हल्के से जैसे ही गोल्डन ब्राउन कलर के ये जो मतलब ये काजू और बादाम जैसे हल्का गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाएगा, हम इसे जो है फिर धीरे से जो है इसे निकालेंगे। और हाँ, एक बात याद रखिएगा, बहुत ही धीमी आंच में आपको इसे फ्राई करना है। यहाँ देखिए मेरे ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो फ्राई हो चुके हैं और हम इसे जो है अब निकाल लेते हैं। बहुत ही आराम से निकालिएगा और ताकि जितना भी है ना जो घी बचेगा उसमें हम अब दूसरा काम करेंगे। अब हम इसमें बनाएंगे हलवा, बचे हुए घी में अब हम हलवा बनाएंगे। तो जितना भी गाजर हमने कस के रखी हुई थी वो पूरी गाजर हम इसी घी में डाल देंगे। और अब आपको क्या करना है कि जितना भी घी और गाजर दोनों एक साथ मिक्स हो जाए आपको इतनी देर चलाना है। यहाँ पर उसके बाद जैसे हल्का सा पक जाएगा उसके बाद आपको इसमें दूध डाल देना है। यहाँ मेरी गाजर पक चुकी थी, फिर मैंने यहाँ पर इसमें दूध डाल दिया है। और आप देखिए तब तक इसको चाहे जब तक दूध ना हल्का सा गाढ़ा ना हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे चीनी, क्योंकि गाजर ने दूध को पी लिया है तो अब हम इसमें चीनी डालेंगे। अब जब चीनी डालेंगे तो चीनी रोएगी भी ना, तो अब चीनी से निकलेगा पानी। और आपको गाजर को आप तब तक पकाना है जब तक चीनी का पानी अच्छे से सूख ना जाए। तो देखिए यहाँ पर चीनी ने पानी को छोड़ दिया है। तो अब देखिए आप इसको ना हल्का सा पकाते रहेंगे, तब तक पकाते रहेंगे जब तक चीनी का पानी सूख, देखिए सूख गया है पानी। अब हम इसमें डालेंगे मावा। तो अब हम मावा की तरफ चलते हैं और मावा डालेंगे। बहुत ही हाथों से ना इसको मसल कर मावे को डालेंगे, ऐसे आपको नहीं खट्टा डाल देना वरना वो स्वाद नहीं रहेगा जो आप चाहते हो हलवाई स्टाइल वाला। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, अच्छे से जो है मावे को फोड़ देंगे बिल्कुल, ताकि पूरा गाजर ना अच्छे से मावे को खा ले। जब मावा खा लेगी गाजर तभी तो अच्छा सा रंग लाएगी ना अपने ऊपर। अब देखिए यहाँ पर हम गाजर जो खोया था वो हमने डाल दिया है और इसे पूरे खोए को मेल्ट करने की कोशिश करना ताकि खोया पूरा मेल्ट हो जाए आपका गाजर के साथ, मतलब पूरा अच्छे से चपक जाए एक दूसरे में। देखिए यहाँ पर ना गाजर जो खोया था वो मिलने लगा है गाजर के साथ।
और देखिए किस तरीके से आपको चलाना है धीरे धीरे ताकि गाजर लगे ना, क्योंकि अगर आपने थोड़ी सी देरी कर दी तो आपका हलवा पूरा ख़राब हो सकता है, जल सकता है, इसलिए बहुत ही ध्यान के साथ आपको हलवा बनाना है। यहाँ मेरा हलवा बनकर तैयार हो चुका है और सामने है आप लोगों के गाजर का हलवा। कैसा लगा मेरा ये गाजर का हलवे की रेसिपी मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा अपनी राय और एक बार मेरे स्टाइल में गाजर का हलवा बनाना मत भूलिएगा। Thank you for watching my video. Take care, bye bye.